Hey guys, welcome back to the channel once again. Hopefully आप सब लोग एकदम अच्छे से होंगे, खुश होंगे, सेहतमंद होंगे। आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि मैं अपनी जॉब से आने के बाद मेरा किचन में क्या रूटीन रहता है, कैसे मैं मील प्लानिंग करती हूँ कि मेरा जो ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर है वो बहुत ईजीली और क्विकली बन जाते हैं और हेल्दी भी बन जाते हैं। साथ में लंच बॉक्स रेसिपी भी शेयर करूँगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, मैं अपनी जॉब से अराउंड फाइव थर्टी आती हूँ। आने के बाद हल्का फुल्का कुछ खाती हूँ एंड then बस मैं अपने कपड़े चेंज करके डिनर में लग जाती हूँ। तो आज डिनर में मैं बना रही हूँ मेथी के थेपले। तो सो, मेथी के थेपले बनाने के लिए मैंने एक बंडल मेथी लिया था, उसको पहले साफ़ किया, वॉश किया पानी से उसके बाद, और उसके बाद उसको अब मैं महीन महीन काट रही हूँ। तो ये जो मैं मेथी के थेपले बनाऊँगी ये अब के लिए तो हो ही जाएंगे डिनर के लिए, साथ में ये सुबह लंच बॉक्स के लिए भी हो जाएंगे। तो मैं अपना काम इसी तरीके से करती हूँ, डिनर ही थोड़ा एक्स्ट्रा बना लेती हूँ ताकि वो लंच के काम में भी आ जाता है। तो यहाँ पर मैंने एक बंडल मेथी को अच्छे से काट लिया है महीन महीन, और अब इस मेथी में मैं डाल दूँगी डेढ़ कप गेहूं का आटा। सो मेथी के थेपले और मेथी के जो पराठे होते हैं उनमें अंतर होता है। मेथी के पराठे ऑलरेडी मेरे चैनल पे हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगी, आप वहां जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो जो मेथी काटी थी उसमें डेढ़ कप आटा डाल दिया है और अब मैंने इसमें डाला है महीन वाला बेसन तीन चम्मच। तो जब हम पराठे बनाते हैं तो उसमें बेसन नहीं डालते हैं। और अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ एक चम्मच ऑयल, जो नॉर्मल ऑयल होता है वही डाला है। और अब इसमें जाएगा दही, दो से तीन बड़ी चम्मच मैं इसमें दही डाल दूँगी। आप चाहें तो इसमें हरी मिर्च, अदरक और लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं वो नहीं डाल रही हूँ। और अब इसमें जाएंगे कुछ बेसिक मसाले जैसे अजवाइन, अजवाइन को हाथ से क्रश करके डालना है, हींग, हल्दी, स्वाद अनुसार नमक, सूखा धनिया, जीरा पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। एंड खटाई पाउडर डालना इसमें टोटली ऑप्शनल है, लेकिन मैं थोड़ा सा डाल दे रही हूँ। अब इस आटे को हम पहले बिना पानी के लगाएंगे और जितना बिना पानी के लग जाएगा उतना हम बिना पानी के लगाएंगे। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका हम नॉर्मल जैसे हम पराठे का आटा लगाते हैं ना, उसी तरीके से इसका आटा हम लगा लेंगे। एंड आप चाहें तो इसको और हेल्दी बनाने के लिए वाइट तिल भी डाल सकते हैं। और अब बस यहाँ पे मैं लगा लूँगी इसका आटा। And if you have ten minute then cover it, otherwise आप इसको डायरेक्टली भी बना सकते हैं। तो दस मिनट के लिए मैंने इसको कवर करके रख दिया है। मेथी के थेपले का आटा जब तक रेस्ट कर रहा है, जब तक मैं बताती हूँ कि कॉस्को का जो paneer आता है उसको मैं किस तरीके से स्टोर करती हूँ। तो ये है कॉस्को का paneer, ये बहुत बड़ा आता है, लेकिन अगर आप इसको इस तरीके से स्टोर करेंगे जैसे मैं बता रही हूँ तो ये लंबे टाइम के लिए भी चलेगा और आपकी मील प्लानिंग में भी आपको बहुत हेल्प करेगा। तो मैंने इसकी पॉलीथिन हटा दी है और इसको हाफ हाफ में डिवाइड कर लिया है। अब इसके मैं इस तरीके से कुछ स्लाइसेस कर लूँगी, अराउंड दस या बारह इसके स्लाइस हो जाएंगे।
और स्लाइस करने के बाद इनको मैं क्यूब्स में काट लूँगी। थोड़ी स्लाइस को मैं क्यूब्स में काटूँगी और थोड़ी स्लाइस को मैं एज इट इज़ रहने दूँगी। तो इतने बड़े पीस से करीबन 10 से 12 स्लाइस बन के तैयार हो जाएँगी। और अब आपको एक स्लाइस लेनी है और उसको हाफ में डिवाइड करना है और उसके क्यूब्स काट लेने हैं, चाहे बड़े चाहे छोटे, आप अपने हिसाब से काट सकते हैं इस तरीके से जैसे आपको वीडियो में दिख रहा है। और अब मैंने ले लिया है एक ज़िप लॉक और जितने भी ये क्यूब्स काटे हैं इनको ज़िप लॉक में डाल दूँगी और उसके बाद इसको कवर करके फ्रीज़र में रख दूँगी। फ्रिज में नहीं रखना है, फ्रीज़र में रखना है। इस तरीके से आपका ये जो paneer है ये लंबे टाइम के लिए बहुत अच्छे से स्टोर हो जाएगा। प्लस आपको जब भी इसकी सब्ज़ी बनानी हो तो जो आपका paneer काटने का टाइम है ना वो आपका बच भी जाएगा। तो ये आप कभी भी ट्राई कर सकते हैं if you are a working mom और if you are a busy mom. तो कुछ पीसेस के मैंने क्यूब्स बना दिए हैं और कुछ पीसेस को मैं एज इट इज़ रख दूँगी। तो जैसे मुझे कभी पराठे बनाने होंगे तो मेरे को इतने छोटे-छोटे पीसेस को ग्रेट करने में ज़्यादा टाइम लगेगा, तो तीन पीस मैंने इसमें एज इट इज़ डाल दिए हैं और ये ज़िपलॉक को अब मैं रख दूँगी फ्रीज़र में। फिर नेक्स्ट कभी यूज़ करूँगी तो आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। एंड एक पीस paneer का मैंने एज इट इज़ छोड़ दिया है बाहर, क्योंकि सुबह मैंने लंच के लिए दाल बनाई थी तो उसकी जो ग्रेवी बनाई थी वो थोड़ी सी एक्स्ट्रा बना ली थी। तो अगर आप जॉब कर रहे हैं या बिज़ी मॉम है तो सुबह में आप क्या कर सकते हैं, जब भी टमाटर प्याज की ग्रेवी बनाए ना तो उसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा बना लें। ऐसे क्या होगा, जो शाम को आप इस ग्रेवी में उबले हुए आलू डाल सकते हैं, उबली हुई शकरकंदी डाल सकते हैं, उबली हुई अरबी डाल सकते हैं या paneer डाल सकते हैं और शाम की सब्जी का टाइम आपका बहुत मिनिमाइज़ हो सकता है। तो सुबह में जब भी मैं टमाटर की ग्रेवी बनाती हूँ तो थोड़ी एक्स्ट्रा बना लेती हूँ क्योंकि सो, अब ये जो बची हुई ग्रेवी है इसको मैंने गैस पे चढ़ा दिया है मीडियम फ्लेम पर और इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ी सी फ्रेश क्रीम। और क्योंकि ये ग्रेवी मैंने दाल के लिए बनाई थी तो इसमें मैंने हल्दी नहीं डाली थी, क्योंकि हल्दी तो दाल में ही डाल दी थी, तो इसमें थोड़ी सी ऊपर से हल्दी भी डाल दूँगी और इसको मैं जो फ्रेश क्रीम डाली उसको पका लूँगी। तो जितनी देर में हमारी फ्रेश क्रीम पकेगी उतनी देर में ये हल्दी भी पक के तैयार हो जाएगी, बिल्कुल की बिल्कुल भी कच्चेपन का टेस्ट नहीं आएगा। और बस इसमें डाल दूँगी स्वाद के अनुसार नमक और जो मैंने paneer बचाया है ना वो इसमें डाल दूँगी। तो आपने देखा जॉब पर जब मैं सुबह गई थी उससे पहले जब थोड़ी एक्स्ट्रा ग्रेवी बना गई थी तो शाम की जो सब्जी है ये बिल्कुल पाँच से भी कम मिनट में बन के तैयार हो गई। तो यहाँ पे बस ये सब्जी बन के हो गई तैयार, इसको कवर करके दो मिनट और पका लूँगी। एंड अगर आप इस सब्जी को बिल्कुल स्टार्टिंग से बनाएँगे तो इसको बनने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा। तो डिनर हमारा तैयार हो गया है, paneer की सब्जी और maithi ke thepla.
एंड अब बस मैं सबसे पहले खाना दूँगी यतका और भव को। तो अब बस मैं यहाँ पे बना लेती हूँ maithi ke thepla. तो मैंने एक छोटा सा पोर्शन ले लिया है आटे का और उसको मैं राउंड शेप दे दूँगी और सूखे आटे से लगा लगा के इसकी हम जैसे गोल चपाती बनाते हैं, बिल्कुल चपाती जैसा पतला तो नहीं बट अब बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं, तो इसको हम गोल बेल लेंगे। जैसे पराठों में तो हम अंदर ऑयल वगैरह लगाते हैं, ट्रायंगल शेप देते हैं, लेकिन इसमें कोई भी ऑयल वगैरह अंदर नहीं लगाएँगे। सिंपली बस इसको हम पलोथन से और गोल बेल लेंगे। और जैसे नॉर्मल हम पराठे सेकते हैं उसी तरीके से इसको अब हम सेक लेंगे। एंड ये खाने में बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, प्लस इनकी जो सेल्फ लाइफ होती है वो पराठे से ज़्यादा होती है, तो आप इसको ट्रैवल में भी ले जा सकते हैं। एंड इन थेपलों को सेकने के बाद इन पर घी ज़रूर लगा दें, इससे इनका टेस्ट भी बढ़ जाएगा और बच्चों के लिए घी हेल्दी भी रहेगा।
अच्छा दे।
And now it's Friday morning. ये वाला व्लॉग मैंने थर्सडे इवनिंग से स्टार्ट किया था और अगेन मैं पाँच बजे उठ जाती हूँ जब भी वर्किंग डे होता है। एंड अलार्म तो मैं पौने पाँच का लगाती हूँ, बट फाइनली पाँच बजे तक उठ जाती हूँ। उठने के बाद मैंने अपनी थायराइड की मेडिसिन ली, उसके बाद गुनगुना पानी पिया और अब मैं कर रही हूँ yoga. तो सुबह जब मेरे पास आधे पौने घंटे का टाइम होता है तो मैं yoga ज़रूर करती हूँ। तो आज जो मैंने yoga करी है वो 45 मिनट करी है। yoga को करने के बाद अब टाइम हो गया है छः बीस और अब मैं थोड़ा सा रिलैक्स करूँगी दो चार मिनट का और फिर किचन में सभी के टिफ़िन्स बनाऊँगी। सो यस, अब मैं किचन में आ गई हूँ और यतका के लिए मैं आज बना रही हूँ lemon rice. तो मैंने कल दाल चावल बनाए थे सुबह, शाम को तो मेथी के थेपले बनाए थे, तो उसके ना चावल बच गए हैं, तो उन्हीं लेफ़्ट ओवर चावल से मैं lemon rice बनाऊंगी। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल लिया था और राई मेरी ख़त्म हो गई है, इसलिए मैंने उसमें जीरा डाला है तड़के में, लेकिन lemon rice में राई डाली जाती है। तो जीरा, हींग, हल्दी डाली है, साथ में करी पत्ता डाला है, हरी मिर्च नहीं डाली है। और अब मैंने थोड़ी सी मूँगफली डाली है, उसको मैंने मीडियम फ्लेम पर थोड़ा भून लिया है। और ये जो बचे हुए चावल हैं ये भी मैंने साथ में डाल दिए हैं। तो अब ये जो हमने तड़का बनाया था जीरा, हींग, हल्दी, करी पत्ता और मूँगफली का, इसमें हम इन चावलों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सबसे पहले मिक्स करने के बाद इसमें अब मैं डाल दूंगी स्वाद के अनुसार नमक, और आप चाहें तो इसमें तड़के में ही बीच में से दो पीस में करके हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन मेरे बच्चे हरी मिर्च नहीं खाते हैं तो मैंने इसमें हरी मिर्च नहीं डाली है। और लेकिन मैं हल्की सी इसमें लाल मिर्च डाल दे रही हूँ। तो अब बस ऊपर से एक चम्मच घी डाल दिया है थोड़ा टेस्ट बढ़ा बढ़ाने के लिए, और इन सभी चीज़ों को एक बार और कर देंगे मिक्स। एंड लास्ट में स्क्वीज़ कर दे रही हूँ आधा लेमन और इसको भी कर दूँगी मिक्स और फिर गैस को कर दूँगी बंद। और यहाँ पे lemon rice बनके हो गया है तैयार। ये यतका का one of the favourite lunch है। सो, यतका की मेन मील में मैंने ये lemon rice पैक कर दूंगी। और भव को राइस खाने में बहुत टाइम लगता है स्कूल में और ब्रेक टाइम जस्ट दस या पंद्रह मिनट का होता है, तो उसके लिए maithi ka thepla बनाऊंगी। थोड़ा सा आटा लेफ्ट ओवर रखा हुआ है। एंड फ्रेंड्स, इस वीडियो को मैं यहीं पर करती हूँ एंड। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें to become a part of my family. मिलूंगी नेक्स्ट व्लॉग में, जब तक के लिए take care, bye and thank you.